सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम B complex injection के बारे में सीखेंगे, जिसका कॉम्बिनेशन है Nicotinamide, folic acid तथा cyanocobalamin. इस इंजेक्शन को हम सभी vitcofol injection के नाम से जानते हैं, जो एफडीसी कंपनी द्वारा बनाया जाता है। साथ ही vitcofol दवा का ब्रांड नेम है, जिससे हम मेडिकल स्टोर पे इस इंजेक्शन को खरीदते हैं। इसके अलावा कुछ ब्रांड नेम जैसे genofol injection, unifol injection ये भी अवेलेबल है। जब भी हम मेडिकल स्टोर पे vitcofol खरीदने जाते हैं, यदि हमें वो नहीं मिले तो हम जेनोफोल या यूनिफोल भी ले सकते हैं। मतलब यह जो ब्रांड है एक ही जगह दूसरी सब्स्टिट्यूट की जा सकती है। यह जो इंजेक्शन है हमेशा 10 ml की पैकिंग में आपको मिलेगा, जो कि मल्टी डोज पैकिंग में रहता है। साथ ही जो इसकी एवरेज प्राइस है 10 ml injection की अस्सी रुपये पर वाइल होती है। दोस्तों इस इंजेक्शन को किस तरह से लगाया जाता है, किस रूट से लगाया जाता है, किन किन बीमारियों में इसको लगाया जाता है, क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं और भी कई अन्य महत्वपूर्ण जानकारी इस इंजेक्शन के बारे में इस वीडियो में आगे बताऊंगा, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखें जिससे संपूर्ण जानकारी आपको vitcofol injection के बारे में मिल सके। साथ ही वीडियो को अभी से लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका दोस्त मोहित और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। vitcofol injection एक सेलेक्टिव B complex injection है। यदि इसके कॉम्बिनेशन तथा स्ट्रेंथ की बात की जाए तो इसमें Nicotinamide 200 मिलीग्राम पर 1 ml की स्ट्रेंथ में, folic acid 15 मिलीग्राम पर 1 ml की स्ट्रेंथ में, साथ ही cyanocobalamin 500 माइक्रोग्राम पर 1 ml की स्ट्रेंथ में मिलाया गया होता है। इसमें जो Nicotinamide है vitamin B three, folic acid vitamin B nine तथा जो cyanocobalamin है विटामिन B12 है, जिसे हम कोबालामिन भी कहते हैं। ये सभी विटामिन हमारी बॉडी में ब्लड, सेल्स, नर्व के कार्यों को तथा अन्य बॉडी की गतिविधियों को सुचारू करने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि इसकी यूज़ की बात की जाए, किन किन बीमारियों को ठीक करने के लिए किन किन स्थितियों में इंजेक्शन दिया जाता है, तो जैसा कि ये B complex injection है तो सबसे महत्वपूर्ण जो इसका कार्य है वो विटामिन B3 की डेफिशिएंसी, जिसे हम पेलेग्रा कहते हैं, उसको ठीक करने के लिए। यह एक प्रकार की बीमारी है जिसमें व्यक्ति की जो स्किन है वो उसमें सूजन आ जाएगी, 10 व्यक्ति को लग सकती है। साथ ही स्किन का छिल जाना, रेडनेस वहाँ पे रहना, ये समस्या है और इसके साथ में छाले भी मुंह में होने लग जाते हैं। और इस स्थिति को ठीक करने के लिए यह vitcofol injection डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। साथ ही दोस्तों आपने देखा होगा कि जब व्यक्ति को छाले होते हैं और लंबे समय तक ओरल ट्रीटमेंट देने के बाद में ठीक नहीं होते तो vitcofol injection देने के बाद ठीक हो जाते हैं। तो उस स्थिति में विटामिन B3 की बॉडी में कमी होती है, इसलिए यह इंजेक्शन छालों में बहुत ही ज़्यादा प्रयोग में लिया जाता है और बहुत अच्छा इसमें रिजल्ट मिलता है। साथ ही नेक्स्ट अगर प्रमुख यूज़ की बात की जाए तो Megaloblastic anaemia, साथ ही Percinious anaemia, इन दोनों ही प्रकार के एनीमिया में इस इंजेक्शन का प्रयोग लिया जाता है। अगर सामान्य भाषा में बात करें तो एनीमिया का एनीमिया का मतलब रहता है खून में कमी। जब व्यक्ति के शरीर में खून की कमी आ जाती है तो रेड ब्लड सेल्स जो आरबीसी होती है उनकी कमी हो जाती है, चक्कर व्यक्ति को आता है, कमजोरी उसको लगती है, तो उस स्थिति में यह इंजेक्शन डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। साथ ही विटामिन B12 की डेफिशिएंसी यदि किसी को व्यक्ति को हो जाए, जिस कारण से व्यक्ति को चक्कर आना, कमजोरी तो सामान्य बात है, इसके अलावा नर्व में उसको प्रॉब्लम रहती है, मांसपेशियों में खिंचाव होता है, मेमोरी रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम भी होती है, तभी यह इंजेक्शन डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। कई बार पेशेंट में एक ऐसी स्थिति आती है जब बॉडी के द्वारा विटामिन B12 का एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाता, ये भी विटामिन B12 का ही एक बीमारी है, तो उस समय में भी यह इंजेक्शन पेशेंट को दिया जाता है। यदि कोई पेशेंट है जो माल न्यूरिश्ड है, कुपोषण का शिकार है, साथ ही उसको न्यूट्रिशन की डेफिशिएंसी है, उसके शरीर में विटामिन की कमी है, तब भी vitcofol injection डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। साथ ही folic acid deficiency, vitamin B twelve की डेफिशिएंसी या विटामिन डी थ्री B3 की डेफिशिएंसी, किसी भी प्रकार की डेफिशिएंसी हो तो उस समय यह इंजेक्शन डॉक्टर द्वारा दिया जाएगा। और हो सकता है दोस्तों जो मैंने यूज़ बताया इसके अलावा किसी अन्य बीमारी में डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस से इसका प्रयोग ले। दोस्तों अगर इसकी डोज के बारे में बात करें, कितनी मात्रा में या कितने दिनों तक ये इंजेक्शन लगाया जाता है और किस रूट से इस इंजेक्शन को लगाना होता है, तो इस इंजेक्शन को सिर्फ और सिर्फ I am intramuscular route से ही लगाया जाता है, इसके अलावा दूसरी रूट से नहीं लगाया जाएगा। और जब भी इस इंजेक्शन को लगाया जाएगा पहले ए एस टी जो सेंसिटिविटी टेस्ट है वो टेस्ट करके लगाया जाएगा। और इस इंजेक्शन की जो ड्यूरेशन है वो सामान्यतः जो छाले हो जाते हैं, बॉडी में कमजोरी रहती है, उस समय डेली एक इंजेक्शन पाँच दिन तक लगातार दिया जाता है और पाँच दिन में उसको अच्छा रिजल्ट मिल जाता है। और इसकी जो प्रति डोज होती है दो एम एल इंजेक्शन की होती है, दो एम एल से ज़्यादा एक डोज में उसे नहीं लगाया जाएगा। और कई बार जो इसकी डोज रहती है एक दिन छोड़ के एक दिन पाँच इंजेक्शन लगातार लगते हैं, या कई बार हफ्ते में दो इंजेक्शन तीन या चार हफ्ते तक लगते हैं। ये अलग अलग इसकी डोज रहती है जो डॉक्टर पेशेंट की नीड के अकॉर्डिंग डिसाइड करके लगाते हैं। और इस इंजेक्शन को जब भी लगाते हैं आप विशेष तौर से ध्यान रखिए, सिर्फ दो एम एल इंजेक्शन भी एक बार पुश करना होता है और इसको I am ही लगाना होता है। और कोई प्रेग्नेंट वुमन है, उसको एनीमिया की शिकायत है या ब्रेस्ट फीडिंग मदर है, उसको एनीमिया की शिकायत है, तो उन्हें भी ये इंजेक्शन दिया जाता है। और यह इंजेक्शन लगाते समय आप ए एस टी ज़रूर से करें, जो सेंसिटिविटी टेस्ट है वो ज़रूर से करें। यदि ये नहीं करते हैं तो व्यक्ति को बहुत ही ज़्यादा समस्या हो सकती है, जिसमें सबसे प्रमुख प्रोफाइलैक्सिक रिएक्शन है। इसके अलावा व्यक्ति को चक्कर आना, बहुत ज़्यादा पसीना आना, हार्ट रेट उसकी चेंज हो जाना, ये कुछ समस्याएं देखी गई है। ईचिंग, रेडनेस भी हो सकती है। तो ए एस टी करने के बाद ही व्यक्ति को यह इंजेक्शन लगाएं। और यह जो इंजेक्शन है सिर्फ सिर्फ हॉस्पिटल तथा क्लिनिकल यूज़ के लिए है। मेरा वीडियो देखकर या अन्य दूसरी जो ऑनलाइन इन्फॉर्मेशन है वो लेकर आप इस इंजेक्शन का प्रयोग घर पे अपने खुद से नहीं करें। जो डॉक्टर ने बताया है, जितनी डोज बताई है उतनी डोज ही आप लें। अब अगर इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें, यदि किसी पेशेंट को इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं तो क्या-क्या हो सकते हैं। उसमें व्यक्ति को नोजिया वोमिटिंग रहना मोस्ट कॉमन है। उसके अलावा सिर में उसको दर्द हो सकता है, पेट दर्द हो सकता है, मांसपेशियों में खिंचाव होना, बुखार आना, ये सामान्य है। इसके अलावा जो मैंने सेंसिटिविटी टेस्ट में रिजल्ट बताए थे, जैसे स्किन पे रेशेस हो जाना, रेडनेस होना, स्वेलिंग आ जाना, स्किन पे जलन होना, साथ ही वो बहुत ही ज़्यादा पसीना होना, मुश्किल से सांस आना, हार्ट रेट का कम या ज़्यादा हो जाना, ये कुछ समस्याएं भी साइड इफेक्ट के तौर पे भी देखी गई है। यदि ऐसा हो तो तुरंत ही अपने डॉक्टर को बताएं, जिससे कि ये इंजेक्शन आपको फ्यूचर में नहीं लगाएं और जो आपको प्रॉब्लम हुई है उसके लिए ट्रीटमेंट दिया जा सके, आपको समस्या का सामना नहीं करना पड़े। तो ये सावधानी भी आप रखें और इस इंजेक्शन को सिर्फ अपने डॉक्टर की एडवाइस पे ही प्रयोग लें। तो दोस्तों, ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने आपको vitcofol injection के बारे में बताई है, जो कि आपके लिए महत्वपूर्ण थी। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको ज़ोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आया तो ज़रूर से इसको लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने यूट्यूब चैनल लर्न अबाउट medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए रेड बटन को दबाकर जरूर से सब्सक्राइब कर दे, जो पास में बेल आइकन है इसे जरूर दबाएं, जो आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरे सभी वीडियो आप देख सकें। Thank you friends, take care and be careful medicine uses.